नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bpsc adda के daily MCQ सीरीज में। आज हम 27 December से जितने भी currentaffairs आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा उसको डिस्कस करेंगे। यह सेशन आपके पीसीएस एग्जाम के अलावे railway, SSC, बैंकिंग और CTET जैसे एग्जाम के में लाभदायक होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इनमें से किस स्थान पर डीआरडीओ के रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र और ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र के आधारशिला रखी है? देखिए, रक्षा मंत्री के जी के द्वारा अभी वर्तमान में हमारा रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। तो सबसे पहले तो आपको ये प्रश्न याद रखना चाहिए कि वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है, तो राजनाथ सिंह जी हैं। दूसरी चीज, इनके द्वारा एक इनॉग्रेशन किया गया है डीआरडीओ के रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र और ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र की आधारशिला रखी गई है। अब ये चार लोकेशन में से आपको एक लोकेशन का नाम बताना है, तो आपके पास ऑप्शन है A Raipur, B Patna, C Mathura और डी लखनऊ। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लखनऊ। लखनऊ में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र और ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र या ब्रह्मोस मिसाइल को बनाया भी जाएगा। तो रक्षा प्रौद्योगिकी वाले चीजों को तो परीक्षण किया ही जाएगा, टेस्टिंग किया ही जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ खास बात यह है कि डीआरडीओ ने ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र भी लखनऊ में स्थापित किया है। तो इस प्रश्न को थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं कि इस पॉइंट ऑफ व्यू से इससे कनेक्टिंग चीजें जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं, उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो आइए सबसे पहले हम ब्रह्मोस की जब चर्चा हुई है तो ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में थोड़ी सी चीजें जान लेते हैं। Here you can see in the pictures BrahMos missile, आप यहाँ देख सकते हैं पिक्चर में। Okay, so this is the picture of BrahMos missile. अब आइए हम थोड़ा सा ब्रह्मोस मिसाइल के, ये क्या है, मीडियम रेंज है। तो ब्रह्मोस क्या है, एक मीडियम रेंज मिसाइल है। मिसाइल की अगर रेंज की हम बात करें तो एक शॉर्ट रेंज होता है, एक मीडियम रेंज होता है, एक लॉन्ग रेंज होता है। तो ब्रह्मोस जो जिस कैटेगरी में पड़ता है वो है मीडियम रेंज मिसाइल के कैटेगरी में पड़ता है। तो इस एक तो प्रश्न यहां से भी बन जाएगा। दूसरी चीज क्या है, ये इसमें जो इस इंजन का प्रयोग हुआ वो रैमजेट है, ठीक है। तो रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। ये क्या है, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है ये। तीसरी चीज आपको जो जाननी चाहिए कि इसको हम कहीं से भी छोड़ सकते हैं, अर्थात लॉन्च कर सकते हैं, यानी सबमरीन से भी लॉन्च किया जा सकता है, शिप से भी लॉन्च किया जा सकता है, एयरक्राफ्ट से भी लॉन्च किया जा सकता है और लैंड से भी लॉन्च किया जा सकता है। तो ये तीनों सेनाओं में यूज होगा, अर्थात आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, तीनों सेनाओं में ब्रह्मोस मिसाइल का यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। अब आपको जो जानना है कि ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है क्या सिर्फ इंडिया ने डेवलप किया है, इंडिजिनस डेवलप है? तो नहीं। ब्रह्मोस मिसाइल जो है रसिया और इंडिया का कोलैबोरेशन है, ठीक है। ये ज्वाइंट वेंचर स्कीम है और ये दोनों ने मिलकर के जो बनाया है ब्रह्मोस एरोस्पेस बनाया है। रसिया और इंडिया दोनों ने मिलकर के ब्रह्मोस एरोस्पेस बनाया है। और इसके बाद इसका जो नामकरण हुआ है ये इंडिया के ब्रह्मपुत्रा रिवर पर और रसिया के मॉस्कोवा रिवर के नाम पर पड़ा है। तो दो नदी जो आपको याद रखना है, इंडिया का ब्रह्मपुत्रा रिवर और रसिया का मॉस्कोवा रिवर, इतनी चीजें आपको याद रखना है। तो एक बार फिर से इसको रिकैप कर देता हूं। पहली चीज आपको याद रखना है कि BrahMos is a medium range missile और medium range supersonic cruise missile. इसको लॉन्च हम कर सकते हैं सबमरीन से, शिप से, एयरक्राफ्ट से और लैंड से, कहीं से भी लॉन्च कर सकते हैं। तीसरी पॉइंट कि ये रसिया और इंडिया का ज्वाइंट वेंचर स्कीम है और इन दोनों ने मिलकर ब्रह्मोस एरोस्पेस बनाया है। चौथी चीज और लास्ट चीज कि इसका जो नामकरण हुआ है वो इंडिया के ब्रह्मपुत्रा रिवर और रसिया के मॉस्कोवा रिवर के नाम पर हुआ है। अगर इतनी चीजें आपको मालूम है तो आप एग्जाम में परीक्षा को, एग्जाम में क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे। आइए, तो ये तो था ब्रह्मोस के बारे में। अब हम थोड़ा सा डीआरडीओ के बारे में जान लेते हैं। डीआरडीओ के अगर हम बात करें तो इसका ये है रक्षा अनुसंधान विकास केंद्र अर्थात defence research and development organisation. ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है? इट्स जो मिनिस्ट्री है ये किसके अंडर में आता है? डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस रिसर्च जो है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है। सो डीआरडीओ कम्स, कभी-कभी ऐसा ही प्रश्न देखने को मिला है कि डीआरडीओ किस मंत्रालय के अधीन आता है, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय या कोई अन्य मंत्रालय का नाम दे देगा आपको। तो it comes under the ministry of defence. Okay, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? दिल्ली, भारत में। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो कब हुआ था? 1958 में फॉर्म्ड हुआ था ये, और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। तो इतनी चीजें आप इस पॉइंट से याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न है, गृह मंत्री अमित शाह ने कहां पर भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया है? एक चीज आगे बढ़ने से और बता, पहले बता दूं कि जो अभी बिहार दरोगा का जो एग्जाम हुआ था उसमें current affairs का जो ट्रेंड था तो लगभग वही क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे गए हैं। इनफैक्ट अगर हम मैं कहें कि डायरेक्टली पूछे गए तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। जो क्वेश्चन दरोगा के लिए तीन सेट दिया गया था और मैंने तीन सेट ही अपलोड किया था और उसमें काफ़ी क्वेश्चन जो है वो देखा गया है कि दरोगा में हूबहू क्वेश्चंस आया है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि आप इस चैनल से जुड़िए, ये आपका चैनल है और जितना आपका सहयोग रहेगा उतनी ही हमारी एफर्ट रहेगी आपके एग्जाम को में क्वालिफाई करवाने के लिए। तो अगला जो हमारा प्रश्न है, गृह मंत्री अमित शाह ने कहां पर भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया है? तो भारत दर्शन पार्क के उद्घाटन की अगर हम बात करें तो आपके पास ऑप्शन है A Lucknow, B Jaipur, C New Delhi, D Bhopal. तो भारत दर्शन पार्क जो है गृह मंत्री अमित शाह, तो गृह मंत्री का नाम क्या है वर्तमान में? अमित शाह जी गृह मंत्रालय देख रहे हैं और भारत दर्शन पार्क का जो उद्घाटन है वो नई दिल्ली में किया है। तो आइए थोड़ा सा देख लेते हैं इसको डिटेल में।
ये देखिए, दिल्ली में भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन अमित शाह जी के द्वारा किया गया। तो ये जो है केंद्रीय मंत्री अमित शाह जी के द्वारा भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया गया, जहां बेकार चीजों और अपशिष्ट सामग्री से भारत के कई प्रतिष्ठित स्मारकों को आकर्षक और प्रकृति चीजें बनाया गया है। तो बेकार चीजों से वहां जो है वो अपशिष्ट से संपदा क्रिएट किया जाएगा, है ना, अपशिष्ट से रिसोर्सेज क्रिएट किया जाएगा, ये लक्ष्य है इसका। तो इसका उद्घाटन भारत दर्शन पार्क का। अगला प्रश्न है, आत्महत्या की बढ़ती घटनाओं को रोकने के लिए निम्नलिखित में से किस सेना ने संस्कारशाला चलाया है? तो संस्कारशाला चलाया जाएगा। अब चूंकि आजकल देखा गया है कि सेना में खास करके चूंकि लोग डिप्रेशन में चले जा रहे हैं, उसकी कई वजह हो सकते हैं, लीव हो सकता है, इंटरनल वर्किंग स्टाइल हो सकता है, उनका एनवायरनमेंट हो सकता है, जो ड्यूरेशन ऑफ ड्यूटी हो सकता है, बहुत चीज़ें हो सकती हैं। तो इसी सब चीज़ों को देखते हुए आपको बताना है कि इनमें से कौन सी सेना जो है संस्कारशाला चलाने का जिसका जो उद्देश्य है वो है आत्म-, आत्महत्या को रोकना, यानी सुसाइड को रोकना। तो ये चलाया जा रहा है सीआरपीएफ के द्वारा चलाया जाएगा, और ये चलाया नहीं जा रहा है, बेसिकली सीआरपीएफ ने अनाउंस किया है। और ऐसा इसलिए क्योंकि जो सीआरपीएफ पर्सनल थे उन्होंने रिक्वेस्ट किया था वही हायर अथॉरिटी से कि एक संस्कार शाला चलाया जाए जिससे कि आत्महत्या की जो बढ़ती घटनाएं हैं उसे रोका जा सकता है। तो इसीलिए आप यहाँ देख सकते हैं सीआरपीएफ में चलेगी संस्कारशाला, सैनिकों में बढ़ेगी बॉन्डिंग। तो इनमें अब आपसी जो बॉन्डिंग है उसको बढ़ाने के लिए, और यहाँ आप देख सकते हैं सुरक्षा बलों में आत्महत्या की बढ़ती घटनाओं को रोकने में मिलेगी मदद। तो this was in the news. अगला है, इनमें से किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने का फैसला किया है या ऐलान कर दिया है? यहाँ है ऐलान कर दिया, यानी अब उन्होंने संन्यास ले लिया है ऑलरेडी। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन से खिलाड़ी हैं जो क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। A Virat Kohli, B Harbhajan Singh, C Ravichandran Ashwin और डी रहाणे। तो हरभजन सिंह जी ने पूरे क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है और इसकी घोषणा कर दिया है। सो हरभजन सिंह को टर्मिनेटर के नाम से भी जाना जाता था और हरभजन सिंह ने 23 साल के अंतर्राष्ट्रीय कैरियर में कुल 711 विकेट लिए थे। कितना विकेट लिए? टोटल 711 विकेट इन्होंने लिया है। ठीक है, तो इन्होंने हरभजन सिंह ने 2007 में टी ट्वेंटी और 2011 में वनडे वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम के सदस्य भी रह चुके हैं। प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, भारत सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण रूप से बैन कब से लगाने का फैसला लिया है? तो सिंगल यूज जो प्लास्टिक होता है उस पर भारत सरकार ने प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है। आपके पास ऑप्शन है 1 मार्च 2022, 1 जनवरी 2022, 1 जुलाई 2022 या 2 अक्टूबर 2022। तो भारत सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध जो है 1 जुलाई 2022 से लगाने का फैसला लिया। आइए थोड़ा डिटेल में देखते हैं इस प्रश्न को।
अगर हम प्लास्टिक की खोज की बात करें तो 1907 में एच बैकलैंड ने प्लास्टिक की खोज की थी। तो उस समय एक तरीके से प्लास्टिक जो था एक वरदान के रूप में साबित हुआ था, लेकिन ऐसा समझा जा रहा था कि ये हमारी सभी ज़रूरतों को पूरा कर देगा। लेकिन आज के समय में जब ग्लोबल वार्मिंग पर लोग काम कर रहे हैं और ग्लोबल वार्मिंग इतना बढ़ गया है, तो ऐसे समय में प्लास्टिक जो है एक नाइटमेयर के रूप में सामने आया है। तो प्लास्टिक की अगर हम बात करें तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जैसे एथिलीन, प्रोपिलीन के उच्च बहुलक को ही हम क्या कहते हैं, प्लास्टिक कहते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था 12 अगस्त 2021 को, जिसमें कहा गया था कि सिंगल यूज प्लास्टिक पर 1 जुलाई 2022 से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। बिहार सरकार ने भी इस पर काम करते हुए 1 जुलाई 2022 से राज्य में सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है। अगर हम इसकी लाइफ साइकिल की बात करें, अर्थात अगर आप किसी चीज़ को यूज़ करते हैं, प्लास्टिक के आइटम को यूज़ करते हैं, तो उसके वातावरण में जो लाइफ साइकिल होगा, अगर आप यूज़ करके फेंक दिए तो वो कितने दिनों के बाद रिसाइकल होगा, इसकी अगर हम बात करें तो अगर आप बॉटल यूज़ करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि इसकी जो लाइफ साइकिल है 450 साल तक है। नॉर्मल प्लास्टिक कैरेज अगर आप यूज़ कर सकते हैं, जो यूज़ करते हैं डे टू डे लाइफ में, तो उसका भी 20 साल तक है। So here you can see plastic जो कटलरी है, प्लास्टिक का जो आइटम है, उसकी भी hundred, more than hundred year है। सो आप समझ सकते हैं कि प्लास्टिक के कितने साइड इफेक्ट हैं। So better say no to plastic and save the environment. इसी के साथ आज का हम सेशन समाप्त करते हैं और आई होप आपको यह सेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करें। अपने दोस्तों को इस चैनल से जोड़ें, ये आपका ही चैनल है। धन्यवाद।